Hello everyone, I am Dr. Vibhore Bakliwal, physical therapist and also the founder of TimesPhysio. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर किसी पेशेंट को sciatica की प्रॉब्लम है तो उसके लिए क्या बेटर है, उसको क्या यूज़ करना चाहिए, ICE का इस्तेमाल करना चाहिए या उसको हॉट पैक करना चाहिए। बहुत सारे पेशेंट हमारे क्लिनिक पर आते हैं sciatica की प्रॉब्लम लेके और उनका एक कॉमन सवाल होता है कि हम क्या यूज़ करें ताकि जो हमारा पेन है, जो सिम्टम्स है वो कंट्रोल में रहे, ICE बेटर है या हॉट पैक बेटर है। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना क्योंकि मैं आपको एक इंटरेस्टिंग और अच्छी जो है नॉलेज आज देने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि हमें क्या यूज़ करना है या हम ice pack को या हॉट पैक को हम कब यूज़ करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो ICE है उसको हम एक्यूट इंजरी में यूज़ करते हैं और जो हॉट पैक है उसे हम क्रोनिक इंजरी में यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि एक्यूट इंजरी क्या होती है और क्रोनिक इंजरी क्या होती है। अगर हम sciatica की बात करें तो अगर आपको जो दर्द है जो या जो आपकी कंडीशन है ये तीन चार दिन की कंडीशन है तो ये अभी एक्यूट स्टेज में है। लेकिन अगर आपको sciatica की प्रॉब्लम सालों से है या महीने हो चुके हैं तो अब जो आपकी प्रॉब्लम है वो क्रोनिक बन चुकी है। क्रोनिक मतलब कि लंबे समय की प्रॉब्लम बन चुकी है। अब अगर आपको पेन या इन्फ्लामेशन को कंट्रोल करना है, कम करना है, तो हम ऐसी कंडीशन में जो है ICE का यूज़ करेंगे। लेकिन अगर आपको हीलिंग प्रमोट करना है, पर्टिकुलर एरिया में ब्लड सप्लाई बढ़ानी है, जो टाइट स्ट्रक्चर है उनको लूज करना है या फ्लेक्सिबिलिटी को जो है इम्प्रूव करना है, तो हम हॉट पैक का यानी कि हीट का यूज़ करते हैं। अब दोस्तों 90% जो पेशेंट हमारे क्लिनिक पर आते हैं sciatica के, वो क्रोनिक स्टेज में ही आते हैं। क्या होता है कि पेशेंट को पता ही नहीं चलता इनिशियली कि वो दर्द बैक पेन का है, sciatica का है या उसको पेरिफॉर्मिस सिंड्रोम की वजह से हो रहा है या कोई और पैथोलॉजी है। तो जब पेशेंट हमारे पास क्लिनिक पर आता है तो वो ऑलरेडी क्रोनिक स्टेज का ही होता है। अब अगर आपके जो आपका जो दर्द है अगर सालों से है या आपको महीने हो चुके हैं और दर्द आपका बना हुआ है, तो फिर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि किसी भी एक्सरसाइज को करने के पहले या नॉर्मली भी आप हीट का यूज़ करें यानी कि हॉट पैक का यूज़ करें। तो इसका जो टाइम ड्यूरेशन है वो है नॉर्मली या थेरेपेटिकली 15 टू 20 मिनट। बहुत सारे पेशेंट ये गलती कर देते हैं, वो सोचते हैं कि अगर हम लंबे समय तक जो है उसको अप्लाई करेंगे तो हमको ज़्यादा रिलीफ मिलेगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। थेरेपेटिकली जो हम यूज़ करते हैं वो 15 से 20 मिनट। अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपकी जो कंडीशन है वो एक्यूट है या क्रॉनिक है। अगर हाँ, लंबे समय से अगर आपको समस्या है, प्रॉब्लम है, तो आप ज़रूर हीट का यूज़, हॉट पैक का यूज़ कर सकते हैं।
एक और बात जो मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर क्रोनिक स्टेज में है आप और आप घर पे एक्सरसाइज करते हैं तो एक्सरसाइज करने के पहले हमेशा 10 से 15 मिनट जो है आप हॉट पैक यूज़ करें। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ मैं? क्योंकि जब आप स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करना स्टार्ट करेंगे तो अगर आपने पहले हॉट पैक किया है तो जो आपकी जो sciatic nerve है, जो कंप्रेशन हो रहा था, उसके आसपास के जो स्ट्रक्चर है, जो टाइट टिश्यूज़ हैं, वो थोड़े से लूज़ हो जाएंगे, ठीक है। तो जब आप स्ट्रेचिंग करेंगे तो आपको किसी एक्सरसाइज को करने में बहुत ज़्यादा पेन नहीं होगा, आप रिलैक्स फील करेंगे। एक और बात जो मैं ज़रूरी है आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे पेशेंट क्या करते हैं कि ice pack हो या हीट हो, हॉट पैक हो, वो डायरेक्टली अपनी स्किन पे अप्लाई कर लेते हैं। तो ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। स्किन और जो भी आप यूज़ करने वाले हैं, या तो आप ice pack यूज़ करते हैं या आप हीट यानी हॉट पैक यूज़ करते हैं, तो उस स्किन और उस हॉट पैक के बीच में कोई बैरियर होना चाहिए। तो हमेशा आप क्या करेंगे, आपकी जिस भी पर्टिकुलर एरिया में जब आप हॉट पैक को यूज़ करेंगे तो पहले आपको टॉवेल या छोटा सा नैपकिन रखना है, उसके बाद फिर आपको जो है हॉट पैक प्लेस करना है। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ मैं? क्योंकि हर पर्टिकुलर इंसान की जो बॉडी है, स्किन है, वो अलग-अलग होती है। कोई बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, कोई नहीं होता। तो अगर डायरेक्टली आप स्किन के ऊपर अप्लाई करोगे तो हो सकता है कि जो बर्न है, बर्न हो जाए स्किन में। तो उसको अवॉइड करने के लिए हम क्या करते हैं कि पहले टॉवेल या कोई नैपकिन है उसका यूज़ करते हैं, उसके बाद फिर आप जो है हीट को यानी कि हॉट पैक को अप्लाई करेंगे। तो I hope कि अब आपका जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा कि हमें क्या यूज़ करना है, हीट मतलब ice pack यूज़ करना है या हमें हॉट पैक यूज़ करना है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो के लिए आप फॉलो करो TimesPhysio. Thank you.